बच्चो आज हम पढ़ेंगे उर्दू गुलदस्ता किलाज 6 सबक नंबर 9 खिस्मत का खे सबक का खुलासा है पहले एक बादशा के दो बेटे थे बड़े का नाम अप्पास और छोटे का नाम वकास था दोनों की सोच लगती एक दफ़ा बादशा ने दोनों बेटों से सवाल किया इंसान बड़ा आदमी कैसे बनता है बड़े बेटे ने जवाब दिया इन्सान बड़ा आदमी दोलत से बनता और छोटे बेटे ने जवाब दिया इन्सान बड़ा आदमी मुकद्दर से बनता है बाज़सा ने बड़े बेटे को बहुत रकम देकर कहा अब तुम बड़े आदमी बन कर दिखाओ तोनों शहजादे रुखसत हो गए शहजादा अबास अपने मुल्क के गरीब मचारे के पास गया और रकम उसको दे दी मचारे ने इतनी बड़ी रकम देख कर बहुत खुश्वा उसने उस रकम से कुछ रकम उस मटके के कोने में चुपा कर रख दी और बाखी रकम लेकर बाजार गया और चादर और गोश लाया और बाखी रकम चादर के कोने में बाज़ी वहीं एक चील ने चादर में गोश बना देखा तो वो उरती हुई आई और चादर कीच कर ऊगई मचेरे की बीवी ने मटका जिसमें रकम रखी थी कबाड़े वाले को बेज दिया और इस तरह वो मचेरा एक मरतबा फिर घरीब हो गया कुछ दिनों बाद दोनों शेजादे उस मचेरे के पास आये और उससे उदास और गंवीन देखकर हैरान हो गया बड़े शेजादे ने उससे वज़ा पूछी तो मचेरे ने सारा किस्सा सुनाया अब छोड़े शेजादे ने मचेरे को तसली दी और उसको एक रुपिया दिया मचेरे ने वो रुपिया एक तरफ फेक दिया क्योंकि इतनी मालुमूली सी रकम से अपनी आलत कैसे सुधार सकता था उसी शाम को मच्छेरे को एक जानने वाला मच्छेरा आया और कहने लगा मेरा जाल फट गया है तुम कुछ पेसे दो मेरी जाल मरम्मत कराओं और उसके इवस आज जितनी मच्छिया पकड़ूँगा उसमें से आदी तुमें दे दूँगा दूसरे दिन मच्छेरे ने जाल ठीक करागर दरिया में डाला काफी देरबाद उने सिफ़ दो मच्छिया पजी एक मच्छी अपने पास रखे और दूसरी वादे के मताबिक उस मच्छेरे को दे दी जिसने उसे एक रुपया लिया था रुपया देने वाले मचेले न अपनी बीवी से गा आज मचली काट कर ही पकारो चुनाँचा उसकी बीवी ने मचली काटना शुरू कर दी जब मचली का पेट चीरा तो उसके अंदर एक असली हीरे की कीमती अंगूठी निकली मचेरा और उसकी बीवी बहुत खुछ हुए वह अंगूठी लेकर बाजार जा रहे थे रास्ते मोंसे दरफ्त की शाकों में फसी ही दो चार दो चादर नजर आई वे चील उसे ले उड़ी थी फिर उस बाजार में जोहरी के पास वो अनमोल हीरा बेज डाला जिससे उसको बहुत बड़ी रखम मिली आज वो गरी मचेरा बहुत बड़ा अमीर बन गया आली शान हवेली और बड़ी शान के साथ लेने लगा उसने बड़े पेमाने पर मचलियों का कारुबार भी शुरू कर दिया कुछ दिन बाद दोनों शहजादे जब मचेरे के पास आए तो इसकी शान और शुकत देखकर हिरान भी हुए और खुश भी अब तो बड़े शहजादे को वाकर इसका यकिन होगा है कि मैं दोलत से आदमी बड़ा नहीं बन सकता बलकर किसमत भी कोई चीज है बड़े आदमी बनने में किसमत या मुकदर का भी बड़ा दखल होता है चलिए तो इसके बाद इसके मश्की सवाल जवाब हैं इसको देख लेते हैं चे सवाल है पहला सवाल बादशाह ने बेटों से क्या सवाल गिया बादशाह ने बेटों से इस सवाल गिया बताओ इंशान बड़ा कैसे बनता है दूसरा सवाल है शेजादा अबास ने मचेरे को रकम क्यों दी शेजाँ अबाद नमें गरीब मचेड़े को इसलिए रखंदी कि वेत दोलत से बड़ा आदमी बन सके मचेरा उदास कि उता मचेरा उदास इसलिए था कि वे एक मर्तबा फिर गरीब हो गया चोटे शेजादे से मिले एक रुपिय का मचेरे ने क्या किया चोटे शेजादे से मिले एक रुपय को मचेरे ने एक तरफ खेग दिया मचेरा अमीर आदमी कैसे बना मचेरा अमीर आदमी इस तरह बना जब उसे मचली के पेट से गसली और खियमती हिरे के अगोटी मिली आखरी और च्छटा सवाल बड़े शेजादे को किस बात का यकीन हो गया बड़े शेजादे को इस बात का यकीन हो गया कि महद दोलत से आदमी बड़ा नहीं बनता बलके बड़ा आदमी बनने में मुक्समत या मुकदर का भी बहुत बड़ा दखल होता है तो अमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आती है तो छोड़ा सा लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और बताएं कि हमें और आपको किस क्लास की वीडियो चाहिए ताकि हम जल्दी से जल्द वो सीज़े दस्तियाप कर सकें और अगर कोई में तो भी बताईए ताकि आम उसे दूर कर सको शुक्रिए